हेलो स्टूडेंट, ये क्वेश्चन आपका लॉज ऑफ मोशन चैप्टर से है। अगर आपको लॉज ऑफ मोशन चैप्टर के टॉपिक ब्रीफली पढ़ने हैं तो उसके लिए मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से भी आप इस चैप्टर के टॉपिक पढ़ सकते हैं। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, a constant retarding force of 50 newton is applied to a body of mass 20 KG moving initially with a speed of 15 metre per second. कोई बॉडी है जिसका मास 20 केजी दे रखा है और वो कितनी स्पीड से मूव कर रही है, 15 मीटर पर सेकंड की इनिशियल स्पीड से मूव कर रही है। तो यहाँ पे ये एक बॉडी है जिसका मास कितना दे रखा है आपको, 20 केजी दे रखा है, और इसके पास जो इनिशियल स्पीड है वो 15 मीटर पर सेकंड है, मतलब वो 15 मीटर पर सेकंड की स्पीड से चल रही है। ठीक है, ये बॉडी 15 मीटर पर सेकंड की स्पीड से चल रही है। लेकिन हुआ क्या कि एक constant retarding force of 50 newton is applied, लेकिन इस पर जो है एक रिटार्डिंग फोर्स अप्लाई किया गया। रिटार्डिंग फोर्स किसे कहते हैं? रिटार्डिंग फोर्स वो फोर्स होता है जो मोशन को अपोज करता है। अब अगर आपको इस मोशन को अपोज करना है, अपोज मतलब इस मोशन को रोकना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाना पड़ेगा। तो ये यही फोर्स जो है आपका रिटार्डिंग फोर्स है, क्योंकि रिटार्डिंग फोर्स क्या करता है, मोशन को अपोज करता है। ठीक है, तो ये, ये हो गया आपका रिटार्डिंग फोर्स। तो रिटार्डिंग फोर्स कितना दे रखा है आपका, 50 न्यूटन दे रखा है। अब आके क्वेश्चन में क्या लिखा है, how long does the body take to stop. देखो यहाँ पे पूछा है कि कितने टाइम के बाद जो है ये बॉडी जो है रुक जाएगी। देखो इस बॉडी के पास इनिशियली 15 मीटर पर सेकंड की स्पीड थी, लेकिन यहाँ पे इस पर अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स भी लगने लग गया, जिस फोर्स की वजह से ये बॉडी थोड़ी देर के बाद क्या है रुक जाएगी, कुछ डिस्टेंस कवर करने के बाद रुक जाएगी, और इसकी यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, 0 मीटर पर सेकंड हो जाएगी। लेकिन मुझे यहाँ से लेकर के यहाँ तक उसने कितना टाइम लिया, इसकी फाइनल वेलोसिटी 0 होने में इसने कितना टाइम लिया है, ये मुझे बताना है। तो उसके लिए सबसे पहले मुझे यहाँ पे एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना पड़ेगा कि ये जो फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा था, इस फोर्स की वजह से इस बॉडी पे कितना एक्सेलरेशन आ रहा था। तो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। फोर्स कितना है आपका, 50 न्यूटन है, मास इंटू एक्सेलरेशन। ठीक है, अब देखो यहाँ पे एक और चीज बताता हूँ। यहाँ पे देखो फोर्स जो है 50 न्यूटन है, लेकिन इस फोर्स को जो है नेगेटिव लिया जाएगा। इसलिए लिया जाएगा क्योंकि फोर्स आपका एक वेक्टर क्वांटिटी होता है, और ये फोर्स क्या कर रहा है, मोशन को अपोज कर रहा है। जो फोर्स मोशन को अपोज करता है उस फोर्स को नेगेटिव लिया जाता है, और जो फोर्स मोशन को फेवर करता है उसे पॉजिटिव लिया जाता है। तो ये क्या कर रहा है, मोशन को अपोज कर रहा है, तो फोर्स हम नेगेटिव लेंगे। यहाँ पे क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। तो एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका minus fifty is equal to mass कितना दे रहेगा, ट्वेंटी के जी इंटू एक्सेलरेशन। तो फाइनली जो एक्सेलरेशन होगा आपका minus fifty divided by twenty हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, निगेटिव टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो आपका जो एक्सेलरेशन है वो आ गया negative two point five metre per second square. अब देखो मुझे क्या करना है, यहाँ पे का टाइम निकालना है कि कितने टाइम के बाद जो ये बॉडी है ये रुक जाएगी। तो उसके लिए हम इस इक्वेशन का यूज करेंगे, v is equal to U plus A T. अब देखो फाइनल वेलोसिटी हमारे पास है 0 metre per second, initial velocity कितनी देर के 15 metre per second, plus acceleration अभी हमने जस्ट फाइंड किया नेगेटिव 2.5 इंटू टाइम मुझे कैलकुलेट करना है। तो फिर माइनस फिफ्टीन, ये फिफ्टीन इधर जाएगा तो नेगेटिव हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका नेगेटिव 2.5 इंटू टी। तो टाइम कितना हो जाएगा आपका नेगेटिव 15 डिवाइडेड बाय 2.5। तो ये डेसिमल हटेगा यहाँ से, तो ये ऊपर जीरो चले जाएगा और 25 सिक्स का कितना होता है आपका 150 होता है। तो देखो ये नेगेटिव यहाँ पे भी आएगा, ये नेगेटिव से नेगेटिव कैंसिल हो जाएगा, तो टाइम कितना आ रहा है आपका 6 सेकंड हो रहा है। तो आफ्टर 6 सेकंड ये जो बॉडी है ये क्या हो जाएगी, रुक जाएगी, इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाता है।